हेलो दोस्तों, मैं अजय जखराना आपका हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, शिक्षा मनोविज्ञान की जो क्लासेस चल रही हैं, मुझे पूरा विश्वास है आप इसका भरपूर आनंद उठा रहे होंगे और अपनी तैयारी को जारी रख रहे होंगे। तो पिछली क्लास में हमने पढ़ा था अभिप्रेरणा का मीनिंग, यानी अभिप्रेरणा का अर्थ, अभिप्रेरणा की विशेषताएं, अभिप्रेरणा की परिभाषाएं और अभिप्रेरणा का चक्र या अभिप्रेरणा के सोपान। उसी चीज़ को आगे बढ़ाते हुए आज हम पढ़ेंगे साथियों अभिप्रेरणा के प्रकार, यानी Types Of Motivation. तो अभिप्रेरणा के प्रकार, तो अभिप्रेरणा के प्रकार साथियों दो हैं, दो प्रकार हैं। हम एक एक की बात करते हैं। तो जो पहला प्रकार है साथियों, एक अभिप्रेरणा है जिसे हम कहेंगे सकारात्मक अभिप्रेरणा। सकारात्मक अभिप्रेरणा, इसे ही हम साथियों कहेंगे आंतरिक अभिप्रेरणा। आंतरिक अभिप्रेरणा यानी इंटरनल मोटिवेशन, एक होगी एक्सटर्नल मोटिवेशन, इसको हम इंस्ट्रिक्ट मोटिवेशन भी कह देंगे। तो देखिए, सकारात्मक अभिप्रेरणा, आंतरिक अभिप्रेरणा, इसे ही साथियों कहेंगे हम धनात्मक अभिप्रेरणा। धनात्मक अभिप्रेरणा, और इसे ही साथियों हम कह देंगे अनुकूल अभिप्रेरणा। अनुकूल अभिप्रेरणा ये नाम है। सकारात्मक अभिप्रेरणा भी वही बात है, उसी को हम आंतरिक अभिप्रेरणा कह सकते हैं, उसी को हम धनात्मक अभिप्रेरणा कह सकते हैं, पॉजिटिव, उसी को हम अनुकूल अभिप्रेरणा कह सकते हैं। तो दूसरा अभिप्रेरणा का साथियों प्रकार है जिसे हम कहेंगे नकारात्मक अभिप्रेरणा। नकारात्मक अभिप्रेरणा, इसे ही साथियों हम कहेंगे बाह्य अभिप्रेरणा, यानी एक्सटर्नल अभिप्रेरणा, बाह्य अभिप्रेरणा। और इसे ही साथियों हम कहेंगे ऋणात्मक अभिप्रेरणा, यानी नेगेटिव, ऋणात्मक अभिप्रेरणा। और इसे ही साथियों हम कहेंगे प्रतिकूल अभिप्रेरणा, प्रतिकूल अभिप्रेरणा। और इसको हम साथियों प्राकृतिक भी कह सकते हैं और उसको हम कृत्रिम भी कह सकते हैं, ये कई नाम हो जाएंगे, लेकिन आप केवल दो शब्द ज़्यादा रखें, नकारात्मक और बाह्य अभिप्रेरणा, और इधर आप सकारात्मक एवं आंतरिक अभिप्रेरणा। तो अभिप्रेरणा के दो प्रकार हो गए साथियों, आंतरिक अभिप्रेरणा और बाह्य अभिप्रेरणा। अब आपको ये समझना है कि ये आंतरिक अभिप्रेरणा क्या होती है और बाह्य अभिप्रेरणा क्या होती है।
अब अभिप्रेरणा शब्द को हटा दीजिए, आपके मस्तिष्क में आना चाहिए अभिप्रेरणा हमने क्या माना था, एक बल को माना था, एक शक्ति को माना था। और कैसा है तो वो बल या शक्ति है, या और सरल शब्दों में कहें कि बच्चा किसी कार्य को करने लग जाता है, तो बच्चा उस कार्य को क्यों करता है, किस वजह से करता है, उसके आधार पे हम दो अभिप्रेरणा लेके आएंगे। सरल शब्दों में कहूं साथियों कि अगर ये आता है कि बच्चा उस कार्य को इसलिए कर रहा है कि उस कार्य को करने में उसे आनंद आता है, आनंद आता है, अर्थात उसे सुख प्राप्त होता है, सुख मिलता है, उस कार्य को करने में ही उसे आनंद आता है, इसलिए उस कार्य को कर रहा है। तो ऐसी अभिप्रेरणा बच्चे के अंदर होती है, उस कार्य करने की इच्छा बालक के अंदर होती है। जब किसी कार्य को करने की इच्छा अपने आप उत्पन्न होती है, कोई दूसरा व्यक्ति उसके अंदर उसको उत्पन्न नहीं करता है, उस कार्य को करने की इच्छा बालक के अंदर स्वतः उत्पन्न होती है, अपने आप उत्पन्न होती है, क्योंकि वह कार्य उसे आनंद देता है। तो ऐसी अभिप्रेरणा को हम आंतरिक अभिप्रेरणा कहेंगे। तो ये मोटिवेशन यानी ये बल, ये ये शक्ति या ये इच्छा कहाँ उत्पन्न होगी? बालक के अंदर। ऐसी मोटिवेशन बालक के भीतर होती है, अंदर होती है, इसलिए इसे आंतरिक अभिप्रेरणा। और इसको हमने बच्चे के ऊपर कोई फोर्स नहीं डाला, कोई वातावरण बाह्य उद्दीपक ने या वातावरणीय कारक, जो वातावरण में जो कारक होते हैं, उद्दीपक होते हैं, उनका होना जरूरी नहीं है। ये बालक की आंतरिक इच्छा है, इसलिए ये कैसी अभिप्रेरणा है? सकारात्मक है। और जब यह इच्छा बालक के अंदर उत्पन्न हो जाती है तो बालक कब तक कार्य करेगा? जब तक कि उस कार्य को पूरा नहीं कर देता तब तक बालक क्रियाशील रहेगा, उस कार्य को करता रहेगा। अर्थात ये अपने आप में एंड है। इसलिए कई बार पूछा जाता है अपने आप में अंत का संबंध किस अभिप्रेरणा से है? अपने आप का अंत का संबंध आंतरिक अभिप्रेरणा से है। अर्थात बालक उस कार्य को तब तक करता रहेगा जब तक कि उसको पूर्ण नहीं कर देता, अर्थात पूरी तरह नहीं सीख लेता है, अर्थात उसकी इच्छा तब तक खत्म नहीं होगी। अर्थात आप ये कहें कि उस कार्य में उसे आनंद आता है, इसलिए यह अपने आप में सुखदाई होती है। ध्यान रखना, यहाँ बालक किसी पुरस्कार की वजह से कार्य नहीं कर रहा है, उस कार्य को इसलिए नहीं सीख रहा कि उसे कोई पुरस्कार मिलेगा, उस कार्य को इसलिए नहीं सीख रहा है कि, अम, कि तेरी प्रशंसा होगी, उस कार्य को इसलिए नहीं सीख रहा है कि अगर तू नहीं सीखेगा तो तुझे दंड मिलेगा, तो दंड से बचने की वजह से भी नहीं सीख रहा है, बल्कि उसको तो उस कार्य में आनंद आता है।
उस कार्य को करने के लिए उसे किसी दूसरे व्यक्ति ने भी नहीं कहा है, फिर भी वह उस कार्य को कर रहा है, अर्थात उस कार्य में उसे सुख मिलता है, आनंद मिलता है, खुशी मिलती है, इसलिए उस कार्य को करता है। तो इसका सीधा संबंध बच्चे की इच्छा से और खुशी से है। तो अब देखिए साथियों, अब जैसे एग्जाम्पल से मैं आपको बताऊं, एक बालक कविता पाठ करता रहता है। प्रश्न आ जाए, एक बालक कविता पाठ करता रहता है, करता रहता है यानी रोजाना कविता पढ़ता रहता है, पोएम। उसे किसी ने नहीं कहा, न उसे इसे पोएम को किसी को सुनाना है, न वो ये चाहता है कि मेरी पोएम कोई सुन के मेरी प्रशंसा करे, बस उसे तो कविता पोएम पढ़ने में ही, रीड करने में ही आनंद मिलता है, इसलिए वह पोएम रीड करता है, पोएम को पढ़ता है। इसी प्रकार से कहा जाए, एक बालक चित्र बनाता रहता है, उसे बहुत अच्छी चित्रकारी नहीं आती है, और या हो सकता है उसके अभिभावक देखें और ढंग का चित्र नहीं बना रहा है, इसलिए उसे क्या कह दें, धमका दे, क्यों चित्र बना रहा है, तो बच्चा कुछ समय बंद कर देगा, लेकिन जैसे उसके पेरेंट्स इधर उधर जाएंगे फिर चित्र बनाने लग जाएगा। क्यों? क्योंकि उसे तो चित्र बनाने में आनंद आता है। एक बालक है जो गणित के कठिन कठिन प्रश्नों को निकालता रहता है, सोल्व करता रहता है, क्योंकि उसे जो मैथ की प्रॉब्लम्स हैं, मैथ के जो क्वेश्चंस हैं, उनको सोल्व करने में उसे आनंद आता है, इसलिए वो करता है। तो ये कार्य को इसलिए करते हैं कि उस कार्य में उन्हें आनंद मिलता है। इसके लिए साथियों किसी भी उद्दीपक का होना जरूरी नहीं है, उद्दीपक का होना, उद्दीपक का होना जरूरी नहीं, उद्दीपक की जरूरत नहीं। अब इसी प्रकार से साथियों अगर हम देखते हैं, यह अभिप्रेरणा व्यक्तिगत होती है। यह अभिप्रेरणा क्या होती है? व्यक्तिगत होती है। हर बालक की इच्छा हर कार्य में करे कोई जरूरी नहीं। किसी बालक को कोई कार्य अच्छा लगता है, किसी दूसरे बालक को दूसरा कार्य अच्छा लगता है। तो एक बालक तो इस कार्य को सीखना चाहता है, दूसरा बालक उस कार्य को सीखना चाहता है। तो बालक की इच्छा इंडिविजुअल होती है, इसलिए इस अभिप्रेरणा को हम व्यक्तिगत अभिप्रेरणा भी कहेंगे। और इसमें यही चीज सबसे महत्वपूर्ण है, वो प्लेजर के लिए कार्य करता है, सुख के लिए कार्य करता है, आनंद के लिए कार्य करता है।
अब देखते हैं बाह्य अभिप्रेरणा। बाह्य अभिप्रेरणा में क्या होता है साथियों, बालक को उस कार्य में आनंद आता हो यह जरूरी नहीं। मान लीजिए उस कार्य में, उस कार्य में बालक को, बालक की इच्छा नहीं है, इच्छा नहीं है, फिर भी बालक उस कार्य को कर रहा है। तो भाई क्यों कर रहा है? किसी दूसरे व्यक्ति ने उसे ऐसा करने को, ऐसा करने को कहा है, यानी प्रेरित किया है। यहां कोई दूसरा व्यक्ति है, उसका भाई भी हो सकता है, माता-पिता भी हो सकते हैं, समाज में से कोई और कोई व्यक्ति भी हो सकता है, गुरु भी हो सकता है, जो कह रहा है तुझे बेटा ये कार्य करना है, बल्कि उस कार्य में उसकी रुचि नहीं है, उसकी इच्छा नहीं है, परंतु फिर भी वह उस कार्य को कर रहा है, कर रहा है तो वो यानी अभिप्रेरित तो हो चुका है। हमने हमें अभिप्रेरणा किसे कहा था? जब बालक किसी कार्य को करने लग जाता है, उस स्थिति को हमने क्या कहा था साथियों? अभिप्रेरणा कहा था, मोटिवेशन कहा था। यहां भी बालक उस कार्य को करने लग गया है, लेकिन अपनी इच्छा की वजह से नहीं, बल्कि उसके गुरुजी ने कहा इस वजह से उस कार्य को कर रहा है। जब किसी दूसरे व्यक्ति के कहने से या दूसरे व्यक्ति के प्रेरित करने से किसी कार्य को बालक करने लग जाता है तो अभिप्रेरित तो बालक हो चुका है, लेकिन उस अभिप्रेरणा को हम कहेंगे एक्सटर्नल, बाह्य अभिप्रेरणा। बाह्य अभिप्रेरणा उसे ही साथियों कहते हैं हम नकारात्मक अभिप्रेरणा, नेगेटिव है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर किसी बालक को पटवारी नहीं बनना, पटवारी के कार्य में उसका कोई इंटरेस्ट नहीं है, लेकिन सरकार ने विज्ञप्ति निकाल दी पटवारी भर्ती की, विज्ञप्ति निकाल दी तो किसी ने कह दिया भाई नौकरी लग जा, तुझे नौकरी तो करनी है, तेरे को जल्दी से नौकरी मिल जाएगी, पता नहीं तू शिक्षक बनना चाहता है, शिक्षक की भर्ती गवर्नमेंट कब निकाले, अभी तो पटवारी की निकली हुई है, तो उसकी इच्छा नहीं है, लेकिन फिर भी वह पटवारी की प्रिपरेशन करने लग गया, पटवारी के एग्जाम की। वो पटवारी के एग्जाम की जो तैयारी करने लगा है अपनी इच्छा से नहीं, उस कार्य में उसकी, उस कार्य, वह कार्य पटवारी वाला कार्य उसे आनंद भी नहीं देगा, सुख भी नहीं देगा, लेकिन फिर भी वह पटवारी के कार्य को करने लग गया है, उसकी तैयारी करने लग गया है, बाह्य अभिप्रेरणा।
इसी प्रकार से हम कहेंगे, जैसे यहाँ पर क्या था, उद्दीप, यहाँ पर क्या कहा था कि ये उद्दीपक जरूरी नहीं है, वातावरणीय कारक इसमें ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं होते हैं। यहाँ पर वातावरणीय कारक या उद्दीपक, वातावरणीय कारकों व उद्दीपकों की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। बालक किसी दूसरे को देखकर या किसी दूसरे के कहने से उस कार्य को करने लगता है। अपनी आंतरिक इच्छा नहीं है उसकी उस कार्य में, लेकिन दूसरे को देख लिया, अच्छा अच्छा यार वो घर, वो अपने पड़ोसी पटवारी बन गया, चलो मैं भी पटवारी बन जाता हूँ। अरे अरे वो दूसरा, अम, अपने पड़ोस में है, वो पुलिस में लग गया, चलो मैं भी पुलिस में चला जाता हूँ। बल्कि पुलिस के कार्य में उसकी रुचि नहीं है, उसकी इच्छा नहीं है, उस कार्य को करने में उसे आनंद भी नहीं आता है, फिर भी उस कार्य को करने लग जाता है। तो ये साथियों कहलाएगी बाह्य अभिप्रेरणा। इसमें क्या होता है कि बालक क्या करता है कि पुरस्कार लेने के लिए, पुरस्कार लेने के लिए इन्हें रिवार्ड, उसे पता है इस कार्य को करने से तुझे खुशी तो नहीं मिलेगी पर तुझे पुरस्कार मिल जाएगा। उस कार्य में बालक को आनंद नहीं आता है। जैसे एक बालक है, डॉक्टर उसे नहीं बनना, डॉक्टर के कार्य में का, जो डॉक्टर का काम है मरीजों को देखना, उस काम में उसका कोई इंटरेस्ट नहीं है, उस काम में उसकी कोई दिलचस्पी नहीं है, अर्थात वह काम उसे सुकून नहीं देता है, वह काम उसे आनंद नहीं देता है। लेकिन उसके माता-पिता चाहते हैं कि बेटा तू डॉक्टर बन जा, तो माता-पिता की मान रखने के लिए, उनका इच्छाओं, इच्छाओं को पूरा करने के लिए बालक डॉक्टर बन जाता है। तो ऐसी वो क्या होगी, बाह्य अभिप्रेरणा, क्योंकि उस कार्य में उसका आनंद नहीं था और इसी वजह से वो आगे चलकर डॉक्टर के कार्य को बहुत अच्छे से नहीं कर पाएगा। जब उसको लगता है कि तुझे ये रिवार्ड मिल जाएगा, पुरस्कार मिल जाएगा, जैसे किसी बच्चों का बेटा आप अपना, अ, इस लेसन को कंप्लीट करो, इसको लर्न कर लो, इसको सीख जाओ, इसको याद कर लो, आपको चॉकलेट मिलेगी। तो पुरस्कार या चॉकलेट की वजह से उसे पढ़, उस, अ, लेसन को याद कर रहा है, उस पाठ को याद कर रहा है। अगर उसे वो चॉकलेट नहीं दी जाए तो उसका पढ़ने में कोई रुचि नहीं है। इसी प्रकार से साथियों, कई बार बच्चा प्रशंसा की वजह से, प्रशंसा, जब हम बालक की प्रशंसा करते हैं तो बालक उस कार्य को करता है। बालक को लगता है कि ये काम करूंगा तो दादा दादी मेरी खूब तारीफ करेंगे, मम्मी पापा खूब तारीफ करेंगे, लो-, दूसरे लोग मेरे लिए तालियां बजाएंगे, खूब तारीफ करेंगे, गुरुजी मेरी खूब तारीफ करेंगे। तो यहाँ बालक अपनी तारीफ चाहता है, इसलिए उस कार्य को कर रहा है। हो सकता है उस कार्य को करने में बालक को कोई आनंद नहीं आता है, बालक का उस कार्य में कोई इंटरेस्ट नहीं है, लेकिन फिर भी अपनी तारीफ सुनने के लिए, अपनी प्रशंसा सुनने के लिए उस कार्य को करता है। तो ये बाह्य अभिप्रेरणा है साथी। इसी प्रकार से ही जब दंड से बचने के लिए, अगर बच्चे को लगता है अगर इस काम को नहीं करेगा तो गुरुजी तेरे को पिटाई करेंगे। जैसे कोई बच्चा है, घर पे गया, उसकी मम्मी कहती है बेटा ये चलो कहीं चलते हैं, नहीं मम्मा मुझे होमवर्क करना है। अरे बेटे बाद में, और बाद में कर ले, नहीं मम्मा अगर नहीं कर पाया तो कल गुरुजी पिटाई करेंगे। तो पिटाई से बचने के लिए वो होमवर्क कर रहा है, गृह कार्य करने में उसकी रुचि नहीं है, वो तो केवल पिटाई से बचने की वजह से कर रहा है। तो यहाँ दंड भी, दंड से बचने के लिए भी जब बालक कार्य करता है तो उसे क्या कहा जाता है साथियों? बाह्य अभिप्रेरणा कहा जाता है। ध्यान रखना साथियों, इसमें बालक के लिए वह कार्य सुकून भरा होता है, उसे कोई फर्क नहीं पड़ता कि लोग तेरी तारीफ करेंगे, लोग तेरी प्रशंसा करेंगे, या तुझे कोई अगर इस काम को नहीं करेगा तो दंड देगा। दंड से बचने के लिए भी कार्य नहीं कर रहा है, पुरस्कार के लिए भी कार्य नहीं कर रहा है, प्रशंसा के लिए भी कार्य नहीं कर रहा है, तो वो तो अपनी आंतरिक इच्छा के कारण कर रहा है, तो इसे हम आंतरिक अभिप्रेरणा कहेंगे, सकारात्मक अभिप्रेरणा कहेंगे। और प्रश्न ये कई बार आता है बेटा यहाँ से कि एक शिक्षक अपने बच्चों की प्रशंसा करता, अपने विद्यार्थियों की प्रशंसा करता है, तो वह शिक्षक किस प्रकार की अभिप्रेरणा प्रदान कर रहा है। तो अपन गलती क्या करते हैं, प्रशंसा, इसमें प्रशंसा तो अच्छी है इसलिए अपन कर देते हैं सकारात्मक, बल्कि नहीं, प्रशंसा कौन कर रहा है, शिक्षक कर रहा है। तो कोई दूसरा व्यक्ति अगर उसे उस कार्य को करने के लिए तैयार करता है तो यह शिक्षक कौन सा हो गया, दूसरा व्यक्ति, तो वो किस में आ जाएगा, नकारात्मक अभिप्रेरणा में। नकारात्मक बोल दो भाई, ये बोल दो। और यह अभिप्रेरणा साथियों ज्यादा अच्छी नहीं होती है।
मनोवैज्ञानिक ये कहते हैं अभिप्रेरणा के शिक्षक को दोनों प्रकारों का प्रयोग करना चाहिए शिक्षण करवाते समय, लेकिन यथासंभव जितना कोशिश हो उसे केवल सकारात्मक अभिप्रेरणा प्रदान की जानी चाहिए। अब आपको लगेगा सकारात्मक अभिप्रेरणा कैसे दे सकते हैं? भाई वो शिक्षण अधिगम प्रक्रिया का ऐसा निर्माण करें कि बालक का खुद ही इंटरेस्ट डेवलप हो जाए उस कंटेंट के प्रति, उस विषय वस्तु के प्रति। जैसे एक एग्जाम्पल से आपको समझाता हूं इन दोनों का अंतर। अगर आता है एक बालक वार्षिक उत्सव पर कविता का वाचन करना चाहता है, इसलिए कविता का अभ्यास कर रहा है, कविता वाचन का। तो कविता के कार्य को क्यों सीख रहा है? उसे अपने एनुअल फंक्शन पे उस पोएम को प्रेजेंट करना है। तो वो चाहता है मुझे उस एनुअल फंक्शन में प्रथम स्थान प्राप्त हो, या वो चाहता है कि लोग मेरी तारीफ करें। तो प्रशंसा की वजह से या रिवार्ड यानी पुरस्कार की वजह से उस कार्य को करे। जैसे एनुअल फंक्शन खत्म हो जाएगा, बालक उस कविता नहीं याद करेगा। एक दूसरा बच्चा है जो हमेशा ही कविता को पढ़ता रहता है, तो इसका मतलब उसे कोई फर्क नहीं पड़ता कि मुझे एनुअल फंक्शन पे प्रेजेंट करने का मौका दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा, मुझे पुरस्कार मिलेगा या नहीं मिलेगा, कोई मतलब नहीं। उसे तो केवल उस कविता को पढ़ने में आनंद आता है, इसलिए वो नई नई कविताएं पढ़ता रहता है। एक व्यक्ति अगर पढ़ा रहा है, एक व्यक्ति पढ़ा रहा है और वो केवल इसलिए पढ़ा रहा है कि मुझे पैसे मिलेंगे, तो पैसे की वजह से अर्थात पुरस्कार की वजह से पढ़ा रहा है, तो वो बाह्य अभिप्रेरणा है। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो स्टूडेंट्स को बुला लेते हैं और पढ़ाते रहते हैं, कोई स्टूडेंट पैसा देगा या नहीं देगा कोई फर्क नहीं पड़ता, उनको तो पढ़ाने में, टीचिंग में क्या आता है, आनंद आता है। टीचिंग करवाना उनका पैशन है, उनको सुकून देता है, वो खुशी देता है वो काम, इसलिए वो पढ़ाते हैं। तो जब वो कार्य उसे सुकून दे रहा है, खुशी दे रहा है, तब वो आंतरिक अभिप्रेरणा है। जब व्यक्ति में ड्यूटी का भाव आ जाता है, कर्तव्य का भाव आ जाता है, जैसे एक सैनिक है, सेना में इसलिए जाना चाहता है कि सेना का कार्य उसे अच्छा लगता है। कोई नौजवान है, हो सकता है कि वो शिक्षक बन सकता था, हो सकता था कि वो डॉक्टर बन सकता था, हो सकता है वो कोई और प्रोफेशन में जा सकता था, लेकिन उसने सेना का प्रोफेशन ही क्यों चूज किया? क्योंकि उसे सेना में जो देश की जो सेवा या देश के लिए लड़ने का जो जज्बा है वो उसे अच्छा लगता था।
तो ये उसकी जो ड्यूटी है, तो इस प्रकार का उदाहरण किसमें जाएगा? आंतरिक अभिप्रेरणा में। जैसे प्रश्न आए, एक बालक दौड़ की प्रतियोगिता को जीतने के लिए दौड़ का नियमित अभ्यास करता है, दौड़ने का नियमित अभ्यास करता है। कैसी अभिप्रेरणा? नकारात्मक, क्योंकि दौड़ जीतने के लिए, यानी कोई ना कोई प्रतियोगिता है दौड़ की, उसमें उसको जीतने के लिए वो कोशिश कर रहा है। जैसे ही वो प्रतियोगिता का दिन आएगा, उससे अगले दिन फिर वो दौड़ना बंद कर देगा। लेकिन एक आए, एक बालक प्रतिदिन दौड़ता रहता है, रोजाना दौड़ रहा है, इसका मतलब उसे दौड़ने में आनंद आता है। तो इस प्रकार से साथियों हमें यह देखना पड़ेगा कि उस कार्य को वो क्यों कर रहा है। अगर अपनी इच्छा से कर रहा है, अपनी आंतरिक इच्छा से कर रहा है, अर्थात उस कार्य को इसलिए कर रहा है कि उसे सुख मिलता है, उस काम को करने में आनंद मिलता है, तब वह तो सकारात्मक या आंतरिक अभिप्रेरणा। और अगर उस कार्य को इसलिए कर रहा है कि उस कार्य में उसकी इच्छा तो नहीं है, नहीं वो कार्य उसे सुकून देता है, परंतु किसी दूसरे व्यक्ति के कहने से या पुरस्कार प्राप्त करने के लिए या प्रशंसा प्राप्त करने के लिए या दंड से बचने के लिए अगर उस कार्य को करता है तो वह नकारात्मक अभिप्रेरणा या बाह्य अभिप्रेरणा कहलाती है। उम्मीद करता हूं साथियों आपको अभिप्रेरणा का यह टॉपिक अच्छे से समझ में आया होगा। मैं अजय जखराना आपके बीच में रेगुलर ऐसे ही नए नए टॉपिक लेता रहूँगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आ रहा है तो इसे खूब शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, अपने दोस्तों तक इस ज्ञान को प्रसार कीजिए। अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे तो हमारी टीम का भी और मेरा खुद का भी मनोबल बढ़ेगा और मैं अच्छा से अच्छा आपका कंटेंट आपके बीच में लेके आऊँगा। और प्लीज़ नीचे कमेंट्स भी लिखें कि पढ़ाने का तरीका कैसा है। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो मैं अपने तरीके को बदल लूँगा और आपको लगता है यही तरीका अच्छा है तो इसे और बेहतर करने का प्रयास करूँगा। इसलिए आप अपने कमेंट्स ज़रूर लिखें जिससे कि मेरा पढ़ाने का तरीका और बेहतर हो सके। धन्यवाद।